ਦੇਸ਼ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਹਰ ਵੱਡੀ ਖਬਰ ਦੇ ਲਈ ਹੁਣੇ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰੋ number 1 news app DainikSavera Times.
ये अपने आप में दिखाता है कि मोदी जी लोकतंत्र को कैसे मजबूत कर रहे हैं। पत्थरबाजी और आतंकी घटनाओं से मुक्ति और गांव-गांव सड़क, बिजली, पानी, स्वास्थ्य, ये सब सुविधाएं देने का काम होगा। महागठबंधन हर जगह हारा है। महागठबंधन के नाम की बजाय अब इन्होंने गुपकार गठबंधन नाम रखा है।
जी, DainikSavera में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
अनुराग जी, Jammu Kashmir में पहली बार जो डीडीसी के चुनाव हो रहे हैं उसमें आपको चुनावों का प्रभारी भी बनाया गया है, तो क्या रणनीति रहेगी और कैसे देखते हैं आप इसको?
ये Jammu Kashmir के लिए बहुत महत्वपूर्ण है कि 70 सालों में जो Jammu Kashmir की जनता को अवसर नहीं दिया था जिला परिषद के चुनाव लड़ने का, वो चुनाव लड़ने का अवसर दिया है तो नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने। पहले पंच सरपंच, फिर बीडीसी के सदस्य और अब जिला पं-, परिषद के चुनाव। ये अपने आप में दिखाता है कि मोदी जी लोकतंत्र को कैसे मजबूत कर रहे हैं, Jammu Kashmir के लोगों को कैसे उनके हक दे रहे हैं। Jammu Kashmir की जनता के माध्यम से चुने हुए प्रतिनिधि यहाँ का विकास करवाएंगे और जम्मू और कश्मीर दोनों का एक सकारात्मक विकास होगा। पत्थरबाजी और आतंकी घटनाओं से मुक्ति और गांव-गांव सड़क, बिजली, पानी, स्वास्थ्य, ये सब सुविधाएं देने का काम होगा।
अनुराग जी, कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें पहली बार चुनाव में वोट डालने का अधिकार दिया गया 370 टूटने के बाद, तो उनके लिए कैसे देखते हैं आप?
मेरा उसमें मानना है कि ये नेहरू जी का एक बहुत बड़ा ऐसा निर्णय था जिसने दुर्भाग्य से Jammu Kashmir का बहुत नुकसान किया है। 70 साल तक लोगों को, चाहे वो वाल्मीकि समुदाय हो, अनुसूचित जनजाति हो, गोरखा समाज हो, पश्चिम पाकिस्तान के रेफ्यूजी हो, उनको उनका पूरा अधिकार दिया है तो न-, नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने 370 35 से हटाने के बाद किया है। महिलाओं की शादी राज्य से बाहर होती थी तो उनके अधिकार चले जाते थे, अब वो भी महिलाओं को मिले हैं। गुज्जर बकरवाल हमारे भाई हैं, तो फॉरेस्ट एक्ट पूरे देश में तो लागू हो गया था 2006 के बाद, लेकिन Jammu Kashmir में नहीं हुआ था। मोदी जी ने फॉरेस्ट एक्ट यहाँ पर लागू करवाकर भारतीय जनता पार्टी ने गुज्जर बकरवाल भाइयों को उनके अधिकार दिए हैं। ये बहुत बड़ी बात है। तो समाज का हर वर्ग, मातृशक्ति महिलाओं से लेकर गोरखा, वाल्मीकि, पश्चिम पाकिस्तान के रेफ्यूजी, अनुसूचित जनजाति और गुज्जर बकरवाल भाइयों को, हमारी बहनों को ये सब अधिकार दिए तो नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने दिए हैं।
अनुराग जी, एक तरफ सभी राजनीतिक दल जो इकट्ठे होकर चुनाव लड़ रहे हैं, वहां अकेली भाजपा क्या इनको टक्कर दे पाएगी?
अगर आप देश भर में देखिए तो इन्होंने पहले उत्तर प्रदेश में महागठबंधन बनाया, वहाँ नरेंद्र मोदी जी और योगी जी की सरकार बनकर आई। इन्होंने बिहार में प्रयास किया, वहाँ पर नीतीश कुमार नरेंद्र मोदी जी की सरकार बनकर आई।
गुजरात में इनकी कांग्रेस की तीनों की तीनों सीटों पर जमानत जब्त हुई। मणिपुर में भारतीय जनता पार्टी सारी सीटें जीती। मध्य प्रदेश में 80 परसेंट सीटें हम लोग जीते। और यही नहीं, जब इन्होंने महागठबंधन देश में बनाया तो देश में भी मोदी जी को देश की जनता ने इतना आशीर्वाद दिया कि 303 सीटें नरेंद्र मोदी जी देश में जीत के फिर सरकार बनाई। महागठबंधन हर जगह हारा है। महागठबंधन के नाम की बजाय अब इन्होंने गुपकार गठबंधन नाम रखा है। ये गुपकार गैंग वो लोग हैं जो देश में बैठकर पाकिस्तान और चीन का समर्थन करने की बात करते हैं, उनकी मदद लेने की बात करते हैं, पुलवामा हमले के बाद पाकिस्तान की भाषा बोलते हैं, तिरंगे का अपमान करते हैं। ऐसी महबूबा मुफ्ती जी, फारूक अब्दुल्ला जी, राहुल गांधी जी से मैं पूछना चाहता हूँ, क्या आप लोग इस स्तर पर गिर चुके हो कि अपने राजनीतिक लाभ उठाने के लिए देश को भी कटघरे में खड़ा कर दोगे?
मोदी जी द्वारा जो करवाए गए विकास कार्य हैं, जिसका हैदराबाद और राजस्थान में देखा गया प्रभाव, क्या Jammu Kashmir के इलेक्शन में भी उसका प्रभाव दिखेगा?
देखिए, आपने महत्वपूर्ण बात कही कि जिस तरह से हैदराबाद के चुनाव हुए, हम चार सीटों से सीधा पचास सीटों पर पहुँच गए। राजस्थान में हम लगातार जीत गए। अब इसके बाद हैदराबाद, राजस्थान के बाद अब Jammu Kashmir में भी कमल खिलने की तैयारी है, भाजपा के आने की तैयारी है।
अनुराग जी, जैसे डीडीसी के इलेक्शन में पाकिस्तान लगातार खलल डालने की कोशिश कर रहा है, कभी ड्रोन दिखते हैं, कभी टनल दिख रहे हैं, कभी हथियारों का जखीरा दिख रहा है, तो आप इसको कैसे देखते हैं?
देखिए, ये प्रयास जो हैं बॉर्डर पार के कि आतंक को फैलाना है, लोगों को डराना है, ये क्यों है? क्योंकि गुपकार गैंग के नेता यहाँ बैठकर कहते हैं कि चुनाव ना हो, कहते हैं चुनाव मत करवाइए, पाकिस्तान से बातचीत करिए, फिर कहते हैं चुनाव होंगे तो हिंसा होगी और अगले दिन आतंकवादी हमला होता है, दूसरे दिन दो तीन दिन के बाद डीडीसी के उम्मीदवार पर हमला होता है। तो ये अपने आप दिखाता है कि गुपकार गैंग के तार किस ओर जुड़े हुए हैं और ये गुपकार गैंग के तार जहाँ जुड़े हैं, क्या उससे देश को लाभ है कि नुकसान है? ये लोकतंत्र को कमज़ोर करना चाहते हैं, हम लोकतंत्र को मजबूत करना चाहते हैं। और Jammu Kashmir की जनता ने रिकॉर्ड वोटिंग करके बताया है कि वो चाहते हैं कि जिला परिषद के चुनाव हो, इन डीडीसी के चुनावों में अच्छे लोग चुनकर आएँ और मोदी जी का लोकतंत्र को मजबूत करने का हम सपना पूरा कर सकें।
ठीक है, धन्यवाद अनुराग जी। एक चलते चलते एक आखिरी सवाल है कि आपका जो राजनीतिक सफ़र रहा है वो कब और कहाँ से कैसे शुरू हुआ?
ये बड़ा ऐसा सवाल आपने पूछा है कि राजनीतिक परिवार से तो था, लेकिन कार्यकर्ता के रूप में काम करता था वर्षों तक।
हिमाचल प्रदेश में क्रिकेट संघ को जो बढ़ावा दिया, अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम बनाया, हिमाचल की टीम को आगे बढ़ने का अवसर दिया, तो युवा बड़ी तादाद में जुड़े। हिमाचल को लगा कि हिमाचल का नाम भी दुनिया भर में क्रिकेट स्टेडियम करके हुआ, यहाँ के जो खेलों की व्यवस्था खड़ी की, पार्टी ने कार्यकर्ता के रूप में टिकट दिया और हमीरपुर संसदीय क्षेत्र की जनता ने एक नहीं चार बार रिकॉर्ड मतों से जिताकर मुझे अपना आशीर्वाद दिया है। मैं उनका बहुत आभारी हूँ। पार्टी ने मुझे राष्ट्रीय स्तर पर सबसे लंबे समय तक भारतीय जनता युवा मोर्चा का अध्यक्ष रखा, मैं बीसीसीआई का अध्यक्ष बन पाया। ये सब अपने आप होता गया लोगों के प्यार से और मेहनत से। और मुझे लगता है सबके पीछे मेरे पिता का बहुत आशीर्वाद है, मेरी माँ का, जिन्होंने लगातार प्रेरणा दी है, आशीर्वाद दिया है और हमीरपुर की जनता ने जो बढ़ चढ़ कर साथ दिया। और शायद परिवार के लोगों का इतना प्यार मिलता है कि पत्नी है, बच्चे हैं, कि वो भी कभी ये नहीं सोचते, जैसे मैं Jammu Kashmir में एक महीने से हूँ, एक दिन नहीं गया, बीच में मेरी मैरिज एनिवर्सरी भी आई, मैं तब भी नहीं गया, दिवाली से एक दिन के बाद मैं यहाँ पर आ गया था। तो ये अपने आप में समर्पण जो है देश के प्रति, संगठन के प्रति, ये कहीं ना कहीं लोग देखते भी हैं और अपना प्यार और आशीर्वाद भी देते हैं। तो ये मेरा कुछ छोटा सा राजनीतिक सफ़र अब तक का है।
धन्यवाद।
All World Open Challenge 17 time gold medalist Mian Rafiq Mohammad ਪੰਡਿਤ ਮੌਲਵੀ ਬੇਗਮ ਤਾਂਤਰਿਕ ਇਹਨਾਂ ਚੋਰਾਂ ਠੱਗਾਂ ਤੋਂ ਸਾਵਧਾਨ। ਸਪੈਸ਼ਲਿਸਟ ਵਸ਼ੀਕਰਨ ਸੱਟਾ ਨੰਬਰ ਲਵ ਮੈਰਿਜ ਪਤੀ ਪਤਨੀ ਚ ਅਣਬਣ ਵਿਦੇਸ਼ ਚ ਪੱਕਾ ਹੋਣਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਦਾ ਨਾ ਚੱਲਣਾ ਸਿਰਫ 31 ਘੰਟਿਆਂ ਵਿੱਚ ਸਮਾਧਾਨ। Free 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 Mian Rafiq Mohammad mobile 84374 94647 84374 94648।